Welcome back viewers. पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि कैसे हम स्टाइल्स को अप्लाई करते हुए डिफरेंट स्टाइल्स की मदद से जो है वो अपने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, अपने टेक्स्ट को ज़्यादा यूज़र के लिए अट्रैक्टिव बना सकते हैं। उसमें हमने देखा कि हम नए स्टाइल्स कैसे ऐड कर सकते हैं और जो हमारे पास प्री मेड या प्री अवेलेबल जो स्टाइल्स हैं हम उनको इम्प्लीमेंट उनका कैसे कर सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है वो है अलाइनमेंट एंड स्पेसिंग। इसका भी बहुत अहम किरदार है हमारे डॉक्यूमेंट की फॉर्मेटिंग में। तो अलाइनमेंट और स्पेसिंग के, के अंदर हम क्या चीज़ देखेंगे, ये जो टूल बार है ये हमें अलाउ करती है कि हम अपने टेक्स्ट को हॉरिजेंटली और वर्टिकली, जिसे कहते हैं कि उफ़क़ के मुतवाज़ी और सफ़ा सतह ज़मीन के मुतवाज़ी, इन चीज़ों को जो हमारा जो टेक्स्ट होगा उसकी अलाइनमेंट वर्टिकली और हॉरिजेंटली भी कर सकते हैं। उसमें अगर कुछ स्पेसिंग का इशू है वर्टिकली और हॉरिजेंटली हम उसको एडजस्ट कर सकते हैं, हम वो उसमें ऐड कर सकते हैं, दे सकते हैं, स्पेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। जो हमारा टेक्स्ट है हम उसकी ओरिएंटेशन, उसकी डायरेक्शन बदल सकते हैं। उसके अलावा जो इंडेंटेशन है, जो इंडेंट्स होते हैं जो टेक्स्ट के, जो उनको थोड़ा आगे पीछे लिखना, हम वो भी इसी अलाइनमेंट और स्पेसिंग जो टूल बार है इसकी मदद से वो इम्प्लीमेंट करते हैं चीज़ें इसके ऊपर। तो ये हमारे पास अवेलेबल कहाँ होती है, या जैसे कि ये हमारे पास रिबन है, रिबन के अंदर ही ये होम के बटन के अंदर, ये पैराग्राफ के अंदर हमारे पास ये मुख्तलिफ ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कि अलाइनमेंट और स्पेसिंग में अपना किरदार अदा करते हैं। अब सबसे पहले हम अलाइनमेंट देखते हैं। तो हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट, ये जो आपके पास लेफ़्ट साइड पे हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट का आपके पास बटन शो हो रहा है, जैसा कि मैंने उसके ऊपर कर्सर लेके गया मैं, तो वो कह रहा है अलाइन टेक्स्ट लेफ़्ट, इसकी शॉर्टकट की वो बता रहा है कंट्रोल एल है। अगर हम इस ऑप्शन को ऑन करते हैं, इस बटन पे क्लिक कर देंगे तो वो क्या करेगा, जो आपका टेक्स्ट है, जो आपका मवाद है, जब आप उसको लिखना शुरू करेंगे, जो या ऑलरेडी जो लिखा हुआ है उसको सेलेक्ट करके ये ऑप्शन पे चेक करेंगे तो वो क्या करेगा, जो आपके पेज की, जो आपके पेपर की जहां आप लिख रहे हैं उसकी जो दीवार है लेफ़्ट साइड के साथ उसको उसको अलाइन कर देगा, उसको जोड़ देगा, उसको स्टार्ट लेफ़्ट साइड वाली दीवार के साथ से करेगा। जैसे कि ये आपके सामने बिल्कुल पैराग्राफ मौजूद है, तो ये कंट्रोल एल अगर मैंने प्रेस किया, ऑलरेडी ये लाइन लेफ़्ट है, तो अगर मैं इसको प्रेस करूँगा तो उसने उसकी अलाइनमेंट आप देखेंगे कि ये वो लेफ़्ट साइड के साथ जो उसकी बाएं जाने वाली दीवार है पेपर की या इस जो आपको डॉक्यूमेंट की नज़र आ रही है लेफ़्ट साइड वाली दीवार, वो वहाँ से उसको शुरू कर रहा है और उसकी अलाइनमेंट ऊपर नीचे जितनी भी लाइंस होंगी सबकी सेम होंगी, सब एक ही पॉइंट से स्टार्ट होंगी लाइंस। तो ये अलाइन लेफ़्ट का ऑप्शन है। इसके अलावा हमारे पास है ये अलाइन सेंटर का है, जिसमें आप देख रहे हैं कि सेंटर में लाइंस हैं और साइडों से जगह छोड़ी हुई है उसमें। ये जो दूसरी ऑप्शन है ये अलाइन सेंटर है, इसकी जो शॉर्टकट की है वो कंट्रोल ई है। अगर इसी सिलेक्टेड टेक्स्ट को आप देखें, अगर कंट्रोल ई कीबोर्ड से आप प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि उसने टेक्स्ट को अलाइन सेंटर कर दिया है। उसने दोनों जानिब से थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़ दिया। आप जितना आपका टेक्स्ट था एक लाइन में तो उसने उसको अलाइन सेंटर कर दिया, सेंटर में ले आया। जो उसके नीचे टेक्स्ट था उसको भी उसने सेंटर में कर दिया है। तो ये लाइन सेंटर करने के लिए ये ऑप्शन है, या या आप यहाँ से इसको प्रेस कर सकते हैं या कंट्रोल ई इसकी शॉर्टकट की है, तो यहीं से आप इसको चेक या अनचेक भी कर सकते हैं।
तो इसके बाद हमारे पास जो तीसरी ऑप्शन है, वो है हमारे पास ये अलाइन राइट की है। ये आप देख रहे हैं सेम उसकी अलाइनमेंट जो है, जो उसका स्टार्टिंग पॉइंट है, वो राइट साइड से शुरू हो रहा है। राइट साइड से सब एक जैसे हैं, जबकि लेफ़्ट से लाइन छोटी बड़ी आपको नज़र आ रही हैं। आइकॉन के ऊपर ये जो बटन है इसके ऊपर तो इसकी जो शॉर्टकट की है वो कंट्रोल are है। अगर आप इसको शॉर्टकट कीबोर्ड से करेंगे तो वो कंट्रोल are अगर आप प्रेस करेंगे तो वो क्या कर रहा है, आपके टेक्स्ट को उसने अलाइन कर दिया। आपका जो टेक्स्ट है वो आप देख रहे हैं कि जो आपके जो डॉक्यूमेंट के जो जो टाइप कर रहे हैं आप, जो पेपर है या जो आपको व्यू नज़र आ रहा है पेज का, उसके, उसने राइट साइड के उस, उसको लेवल कर दिया, उसकी अलाइनमेंट राइट साइड से शुरू कर दी और लेफ़्ट साइड पे वो आप देखेंगे इसको एक जैसी लाइंस नहीं हैं। तो ये आप, आपके लिए ये तब भी मुफीद है जब आप अलाइन, आप जब इसको उर्दू में कोई चीज़ लिखेंगे तो ज़ाहिर है वो उर्दू आप अलाइन राइट करते हैं, उसके लिए भी यूज़फुल है या इसके अलावा और भी कोई आपकी डॉक्यूमेंटेशन में अगर इस तरह की कोई चीज़ आपकी आपकी कोई रिक्वायरमेंट है कि आपने उसको अलाइन राइट करना है तो आपके लिए ये ऑप्शन जो है वो अवेलेबल है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसके अलावा हमारे पास एक और ऑप्शन है, यहाँ हमारे पास ये जस्टिफाई की ऑप्शन है। ये जस्टिफाई की ऑप्शन क्या करती है कि अगर एक तो होता है लाइन लेफ़्ट, ये सिंपल लाइन लेफ़्ट की की ही तरह काम करती है, लेकिन इसका काम ये होता है कि ये जस्टिफाई कर देती है आपके टेक्स्ट को जो है वो उसको दोनों जानब जो आपका पेज है उसकी दोनों दीवारों के साथ लगा देती है। मिसाल के तौर पे जैसे ये आप अगर देखें कि आपके पास ये मैंने कंट्रोल एल किया, मतलब इसको लाइन लेफ़्ट किया, तो आप देखेंगे कि ये आपके पास यहाँ पे आके वो अगली लाइन पे चला गया आपका जो टेक्स्ट है, क्योंकि ये अलाइनमेंट का एक जो वर्ड है ये काफ़ी बड़ा था। ये यहाँ पे जो बाकी स्पेस यहाँ पे बची थी हमारे पास ऊपर पहली वाली लाइन में, वहाँ पे वो एडजस्ट नहीं होना था, इसलिए वो अलाइनमेंट का जो वर्ड है उसको वो नीचे ले गया, उसने नई लाइन पे उसको शुरू कर दिया, जबकि हमारे पास अभी यहाँ स्पेस अवेलेबल थी। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे कुछ टाइप करें करने की कोशिश करता हूँ तो उसके पास वो इतनी स्पेस है कि वो एक या दो लेटर्स या करैक्टर्स वो उसमें ऐड कर सकता है। तो इस सूरत में जो है वो हम जस्टिफाई का अगर हम ऑप्शन यूज़ करते हैं, जो जिसकी जो शॉर्टकट की है वो कंट्रोल जे है। अगर आप इसको सिलेक्ट करके जस्टिफाई की ऑप्शन यूज़ करेंगे तो वो क्या करेगा, वो आपका जो जो आपकी लाइन है, जो आपका टेक्स्ट है, मवाद है, उसने उसको उसमें स्पेसिंग इंक्रीज़ करके उसने एडजस्ट कर दिया है उस पेज के मार्जिन के हिसाब से आपकी लाइन को। जैसा कि पहले थोड़ी स्पेस अवेलेबल थी वर्ड्स के लिए, लेटर एक दो ऐड हो सकते थे, जो स्पेस एंड पे मौजूद थी, उसने क्या किया है, उसने अपने हिसाब से ही जो आपका पेज का मार्जिन था उसके अंदर जितनी भी मुमकिन स्पेस थी अवेलेबल एक लाइन के अंदर, उसने उस जो आपका टेक्स्ट था जो मौजूद था उसको उसने एडजस्ट कर दिया है उस पूरी लाइन के अंदर। तो जस्टिफाई ये ये जो जस्टिफाई की ऑप्शन है, ये इसका काम यही है कि ये आपका जो टेक्स्ट होता है, अगर तो थोड़ी बहुत स्पेस कोई बच गई है एक लाइन में, तो वो उसको क्या करता है, वो जो दीवारें हैं दोनों आपके डॉक्यूमेंट्स की, उनके साथ आपके टेक्स्ट को एडजस्ट कर सक कर देता है दोनों तरफ, और उसमें स्पेस इंक्रीज़ कर दे वो करेक्टर्स के अंदर, ये ये जो है ये खुद ब खुद काम करता है।
तो जस्टिफाई की भी आपको समझ आ गई होगी। इसके साथ एक छोटा सा एरो बना हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास इसमें मुख्तलिफ ऑप्शन हैं, जस्टिफाई लो, मीडियम, हाई, ये जो मेन हम यूज़ करते हैं ये सिंपल जस्टिफाई की है। आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं, प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इनका फ़र्क जो है वो मालूम हो जाएगा। तो इसके बाद हमारे पास और क्या ऑप्शन है, तो इसकी आप वर्टिकल अलाइनमेंट भी कर सकते हैं। लाइन स्पेसिंग जो होती है, लाइन स्पेसिंग आप कैसे करेंगे, उसके लिए ये आपके पास एक ऑप्शन बना हुआ है लाइन स्पेसिंग का। ये आपके पास बटन है, इसके अलावा यहाँ पे एक साइड पे एरो है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये 1.0 जो शो कर रहा है, इसका मतलब है कि इसकी जो लाइन स्पेसिंग है हॉरिजेंटली वो एक एक है तादाद उसकी जो एक इंच कह लें या उसका जो भी इसकी इकाई है वो वन है। तो लाइन स्पेसिंग इस, इनके इसके दरमियान वन है। उसके बाद 1.15 है, वो क्या करेगा, अगर आप इसको अप्लाई करते हैं तो वो क्या करेगा, उसने आप सिलेक्टेड टेक्स्ट को आपने देखा कि इन दोनों के दरमियान उसने जो हॉरिजेंटली है वो उनकी स्पेस इंक्रीज़ कर दी है। तो इस, इसके अलावा और भी ऑप्शंस हैं इसमें मौजूद, जो जैसे कि आप 1.5 है, ये one and half line spacing हो जाएगी। उसके अलावा टू टू लाइंस हैं, टू लाइंस की स्पेस है, मतलब कि जो आपकी दो लाइंस हैं वो उनको छोड़ के फिर वो तीसरी लाइन पे लिखेगा। सॉरी, जो आपकी टू लाइंस का मतलब है कि वो आपकी दो लाइंस की स्पेस छोड़ के फिर नेक्स्ट लाइन पे लिखेगा। इसके अलावा टू एंड हाफ है, उसके अलावा थ्री है। तो उसके अलावा हमारे पास ये लाइन स्पेसिंग ऑप्शंस भी मौजूद हैं। पहले हम इन लाइंस की शॉर्टकट कीज़ देखते हैं। अगर आप कीबोर्ड से इनको अप्लाई करना चाहेंगे लाइन स्पेसिंग को, आपकी जो लाइंस हैं उनके दरमियान फासला जो है आप उनको कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो उसके लिए कीबोर्ड शॉर्टकट कीबोर्ड जो है वो कंट्रोल अगर वन प्रेस करेंगे आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल वन न्यूमेरिक की वन, तो वो देखिए आपकी लाइन जो स्पेसिंग है वो उसको एक लाइन के बराबर कर देगा। उसके बाद अगर आप टू प्रेस करेंगे तो वो दो लाइंस के बराबर कर देगा। और इसके अलावा अगर आपने वन एंड हाफ रखनी है line spacing one and half, तो उसके लिए आप कंट्रोल फाइव प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो वो क्या करेगा, उसको one and half line spacing कर देगा। तो इस तरह अगर आप अपने डॉक्यूमेंट्स की स्पेसिंग, डॉक्यूमेंट्स के अंदर अपने टेक्स्ट की स्पेस को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, मिसाल के तौर पे आपका आपका जो टेक्स्ट वो कम है, मवाद कम है, पेज बाकी का खाली है और आप इसको, आपको वो अच्छा नहीं लग रहा, वो अट्रैक्टिव नहीं लग रहा, तो आप क्या करते हैं, आप उसकी जो लाइन, ये लाइन स्पेसिंग है आप इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो जिससे वो आपका जो टेक्स्ट है, जो आपका मवाद है वो खुला खुला हो जाएगा लेटर के अंदर, तो वो ज़्यादा अट्रैक्ट अट्रैक्टिव लगेगा। तो इसके अलावा ऐसे ही सेम अगर आपकी लाइन स्पेसिंग ज़्यादा है, आप चाहते हैं कि आप पेज बचा लें, टेक्स्ट ज़्यादा है, तो आप क्या करेंगे, आप कंट्रोल वन करके या यहाँ पे जो लाइन स्पेसिंग का वन का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे तो वो अलाइनमेंट जो है वो उसको वन लाइन स्पेसिंग कर देगा और साथ साथ टेक्स्ट को कर देगा।
उसके अलावा हमारे पास जो ये टेक्स्ट ओरिएंटेशन है, ये टेक्स्ट ओरिएंटेशन जो है, ये आप जब भी कोई ये टेक्स्ट बॉक्स को ये ड्रॉ करेंगे तो उसके अंदर टेक्स्ट ओरिएंटेशन जो है ये काम करती है। आप टेक्स्ट के जो उसकी उसकी जो डायरेक्शन है टेक्स्ट की वो आप चेंज कर सकते हैं। इसके बाद इसके बारे में हम आने वाले लेक्चर्स में ज़रूर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो इसके अलावा हमारे पास ये paragraph spacing pull down menu है तो इसके अलावा उसमें हम क्या करेंगे, हम अगर आप राइट क्लिक करें मज़ीद ऑप्शन के लिए, इस पर राइट क्लिक करें तो आपके पास ये पैराग्राफ का ऑप्शन है, इस ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगी ऑप्शन मुख्तलिफ इसके अंदर। ये अलाइनमेंट है, ये जस्टिफाइड है, वो जिस पैराग्राफ पे मैंने क्लिक किया हुआ था उसकी बता रहा है कि इसकी अलाइनमेंट जस्टिफाइड है। आउटलाइन लेवल है, बॉडी टेक्स्ट लेवल वन, उसके अंदर मुख्तलिफ ऑप्शन मौजूद है। इसके अलावा डायरेक्शंस है, राइट टू लेफ़्ट है और लेफ़्ट टू राइट है। हमने लेफ़्ट टू राइट किया हुआ है, जो अलाइनमेंट इसकी लेफ़्ट टू राइट की हुई है, तो ये भी आप इसमें चेंज कर सकते हैं। ये इंडेंटेशन है, बिफोर बिफोर टेक्स्ट है कि आप जब टेक्स्ट लिखना शुरू करेंगे तो उससे पहले अगर आपने इसको इंडेंट्स देने हैं, स्पेस छोड़नी है, खाली जगह छोड़नी है कि जनाब ये इस पॉइंट से लिखना शुरू करे, तो आप वो चेंज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर इसको मैं कम या ज़्यादा करूँगा तो आपको इस वाले हिस्से में नज़र रखनी है, आप देखेंगे कि यहाँ भी चेंजिंग आएगी। अगर देखें आप इसको मैं ज़्यादा कर रहा हूँ तो वो क्या कर रहा है, उसके जो इंडेंट है, जो लिखने की जगह है, जो स्पेस है, उसको वो आगे को लेके जा रहा है, आगे को पुश कर रहा है। जैसे कि हम पेज के स्टार्ट में काफ़ी जगह छोड़ के हम लिखना शुरू करें तो ये वो बिफोर टेक्स्ट है। आफ्टर टेक्स्ट भी ऐसे ही काम करता है कि हम जो टेक्स्ट के बाद उसके बाद लिखना शुरू करेंगे तो वो भी कितनी स्पेस छोड़े, मतलब कि आफ्टर टेक्स्ट यहाँ पे वो कितने इंडेंट छोड़े इसके लिए। इसके बाद स्पेसिंग है बिफोर एंड आफ्टर, कि आप इसको इंक्रीज़ करेंगे तो वो जो है वो उसको जो ऊपर आपकी जो टेक्स्ट है उसके पहले वाली जो स्पेस है उसको कम या ज़्यादा करने के लिए आप ये ऑप्शन यूज़ करते हैं। ऐसे ही जो टेक्स्ट है उसके नीचे जो स्पेस है उसको कम या ज़्यादा करने के लिए आप ये ऑप्शन यूज़ करते हैं। वो अगेन वही line spacing, single single line, one point half lines, double lines, at least, exactly, multiple, आप यहाँ से ये ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे ये स्पेशल में है, फर्स्ट लाइन है, फर्स्ट लाइन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि थोड़ी स्पेस छोड़ के उसने लिखना शुरू कर दिया और बाकी लाइन सेम है। और इस तरह अगर हैंगिंग करेंगे तो पहली लाइन उसने इंडेंट उसका कोई भी नहीं छोड़ा, उसने बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट किया दीवार के साथ से, और नीचे वाला जो है उसने उसकी थोड़ी स्पेस छोड़ दी, उसका इंडेंट छोड़ दिया। तो इस तरह ये मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं, जिन पे आप काम करते हुए जो है वो अपने डॉक्यूमेंट की जो है वो लाइन अलाइनमेंट एंड स्पेसिंग उसमें एडजस्ट कर सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट को मज़ीद जो यूज़फुल है, जो मुफीद है देखने वाले के लिए, यूज़र के लिए, उसको बना सकते हैं।
तो आज का टॉपिक हम यहीं ख़त्म करते हैं। हमारे अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि ये बुलेट्स एंड नंबरिंग क्या चीज़ है, इनको कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं, इनको कैसे इस्तेमाल करते हैं और हम न्यू बुलेट्स या न्यू जो नंबर फॉर्मेट है उनको कैसे अपने डॉक्यूमेंट्स में ऐड कर सकते हैं और कैसे इनकी मदद से हम अपने डॉक्यूमेंट्स की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा हमारे चैनल का भी, और अगर आपको कोई क्यूरी है, आपका कोई सवाल है, आप मज़ीद कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में आप वो लिख सकते हैं। और अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो और लेक्चर आपको इन टाइम मिल सके। अल्लाह हाफिज़।